हलो दोस्तों, मैं आपको भगवान ने क्या अर्जुन को कहा, उसके बारे में एक रोचक बाते बताता हूँ, ये बहुत ही ज्यानवर्दक बाते हैं, आप अन तक सुनें द्रोपती के स्वेंबर में जाते वक्त स्रीकिष ने अर्जुन को समझाते हुए कहते हैं कि, हे पार्थ, तराजु पर पैर समाल कर रखना, संतुलन बरावर रखना, लच मशली के आग पर ही के देथ हो, उसका खास ख्याल रखना, तो अर्जुन ने कहा, हे प्रभू, सब मुझे ही करना है, तो फिर आप क्या करोगे, बात भी सही है, सब कुछ अगर अर्जुन को ही करना है, तो फिर भगवान क्या करेंगे, फिर अर्जुन ने मना कर दिया, बोला मैं नहीं कर सकता, वासुदेव हस्तवे बोले, हे पार्थ, आप से नहीं होगा, वो मैं भगवान ने बोला जो आपसे नहीं होगा वो मैं करूँगा पार्थ ने कहा प्रभु ऐसा क्या है जो मैं नहीं कर सकता अरजुन ने फिर पूछा वासुत फिर हसे बोले जिस अस्थीर विचलित हचलते हुए पानी में तुम मचली का निशाना साध होगे उस बिचलित पानी को इस्थीर मैं रखूंगा तात पर इस कहानी का यह है कि चाहे आप कितने भी निपुन हो कितने भी बुद्धिमान क्यों नहों कितने ही महान एवं विवेक पूर्ण क्यों नहों लेकिन आप स्वेम हर एक परस्तिती के ऊपर आपका पूर्ण नियंतरन नहीं रहता है आप सिर्फ अपना प्रयास कर सकते हो जो उस सीमा से आगे की बागडोर संभालता है उसी को नाम है भगवान उसी को नाम है गौड सुपर नेचर जो आप पालो आपका मानने का जो भी है आपका मानने का अवधार न आप मानिये बट इनसान कोशिस पूरी करता है बागी आगे काम उपर वाला करता है थाइंक्यू अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब और लाइक कर दीचेएगा